लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें सर, खतरनाक आतंकवादी जकारतों ने शहर में कई जगा पर बम लगा रखे हैं जिनमें एरपोर्ट, रेलवे स्टेशन, बड़े-बड़े होटेल्स, स्कूल्स और कई अस्पताल भी शामिल हैं उसकी शर्त है कि उसके चार साथी जो पिछले बम ब्लास केस में गिरिफतार किये गए थे, उन्हें आज बारा बज़े तक रिहा कर दिया जाए, वरना वो रिमोट से इन जगाओं को उड़ा देगा हमें चार आतंगवादियों के बदले हजारों हिंदुस्तानियों की जान ज्यादा प्यारी है, सर वक्त बहुत कम है, अगर जकार्तों को चनली जवाब नहीं दिया गया तो, जकार्तों को सिर्फ एक ही आदमी जवाब दे सकता है, कमिश्टर सूर्यदेव सिंग स्धिसाओ ठाल कार्वाब, बदातों को सिर्फ आदमी ऑदermी जवाराय है, इस अशना हितो लगाद को सिर्फ प्यान वैंकलन उआवाब, झाक्त प्यादियों को सिर्फ प्यातित, प्यार श्मरे समया जवाब रिक पाद्यार्म आओ मेरे यारो आओ फुशामादी एक से रफो हिंदुस्तान की पुली जिस पर सारी दुनिया नाज करती है और एक तरफ अकेला जिकारतो जिसने तुम जैसे पुलिस वालों को अपने सामने घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया अफिसर लगता है तुमारे हिंदुस्तान के फॉलाद को जंग खा गया है अब अपने दोनों हाथ उपर गार शाब बाश बस अब चंद लमों के बार मैं इस पूरे शहर को तबाहु बरबाद कर दूंगा और तुमें सुनाई देंगी मौत से लिपते हुई तरद नाग चिंके तुमें हिंदुस्तान की पुलिस की ताकत को लल करा है लेकिन हिंदुस्तान के फॉलादी बाशू सम्ग नहीं खा देश करतो अच्छा सुर्यदेव क्या यह सच है कि तुम गोली पहले चलाते और बात बात में करते हो यह आप से किसने कहा क्योंके मेरी गोली खाने वारा तो कुछ कहने के गाबिल रहता ही नहीं और जिसने मेरी गोली नहीं खाई उसकी बातों पर युकीन कैसे किया जा सकता है तुम अच्छी तरह जानते हो मैं क्या कहना चाहता हूं देखिये हमारे तरीके अलग लग हैं आप मुझरिम के साथ तमीज से पेश आते हैं लेकिन मेरे लिए जुर्म और मुझरिम एक ही है एक के बिना दूसरा वही नहीं सकता इसलिए अगर जुर्म को खत्म करना है तो म करना हुजरिम को बेरहमी से फॉरन खत्म कर देरा चाहिए I believe in bullet for bullet नमस्ते जगतनायन जी, नमस्ते जी, आई साब बाग बाग मुबालत, कैसे हो भी शम्त, मैं भी पाय लागा, मंत्री जी नमस्ते, नमस्ते मंत्री जी, आपकी सरकार्वी बड़ी वो है, मेकप के सामाल पर कितना टैक्स बढ़ा दिया, खुबसूरती से नफरत करती है, क्या क्या जाएं, मंत्री जी, यह मेरा बेटा है, नमस्ते, नमस्ते बेटा भरा पुरा खानदार है तुपरा सुरे देव, भाइस साब का पुर्धान, इनके पुर्ते काजली है मेरी बेटी किरन उसे बहुत याद कर रही थी परसो किरन की शादी है अच्छा कब आ रही काजल लंदन से जी कल आ रही है फाइनल एक्जाम के बाद अच्छा चलता है आप लोगों को भी शादी पर निमंतर है जरूर आएगे जरूर आएगे भाई सब आपने बताया नहीं क अपना समझे का अबनाम हम साथे लिजो ठेरे के जे जी नहीं राजरानी ऐसी बात नहीं है अगले साल तो मैं रेटायर हो रहा हूं मैं सोच रहा हूं कि काजल आ जाए उसकी शादी कर दो वो अपना सुंदर नकर संभाले और मैं गंगा ना हूं मेरे हाथों पर इतने खू ये क्या जी जाजी अपने बाप की तस्वीर पे ठुग दिया ये उसकी खुश किसमती है कि ये सिर्फ तस्मीन है अगर वो जिन्दा होता तो उसे इसी देखाने में कैद करके रखता जैसे और उन्जेब ने अपने बाप शाजहां को कैद करके रखा था आपको इतनी नफ अपने भाई की आउलाद को अपना समझा अपनी सारी जायदाद अपनी सारी स्टेट सूर्य देव सिंग की आउलाद के नाम कर गया हराम जाता यही तो खड़े-खड़े मेरी बच जाती है जी जाजी जाज़ाद नाम करनी थी तो सूर्य देव के नाम पे करता लेकर उसकी उलाद, उलाद के उलाद, उनके नाम क्यों कर गया? उस कमीने को डर था कि कहीं सूरे देव सिंग पिखल कर सारी चाइदाद मेरे नाम ना करते अपने खुम पर इतना नाइतबार जजा है क्यों इतनी बड़ी नाइंसाफी की आपके साथ? क्योंकि मैंने तुम्हारी बेहन से ब्या किया था, एक कोठे वाली से ब्या किया था नए, नए कुबोल किया सने, कहता था, घर को कोठा बनाएगा क्या? तारी जाइदाद से बेदाखल कर दिया पापजी, आपके बाप में आपको सिर्फ जैदाद से नहीं बलकि जिन्दगी की हर उस खुशी से बेदखल कर दिया जो आपके विरास्त थी संद्गी भर जिल्लत के टकड़ों पर पलते पलते हमारी हालतु सपाहिज की तरह हो गई है इसके पास चलने के लिए बैसा की तो है और उसे पकड़ने के लिए हाथ नहीं नागिंदर तेरा बाप मेरे बाप की तरह हराम जादा नहीं मैं तुझे तेरा हक दिला कराऊंगा सुन्दर नगर हमारा होकर रहेगा जाहे इसके लिए मुझे खून के दरिया पर लाशों का पुल्क्यों न बांथना पड़े काजल के मरने के बाद सुन्दर नगर और सारी जादात का बारिस मैं हो जाओंगा और कल काजल एरपोर्ट से घर तक नहीं पहुच पाएगी इसका इंतजाम भी हो गयाए पापाजी पास्टेश कांडली प्रसी तो डी अगरफ दूर गेच नंबर फाइग काइग लेंड़ ओने वाली सारी रात मैं तुस्वयान नहीं वो देखो बड़े पापा काजल बड़े पापा काजल तेरी बच्ची, तेरी जान बुजी बड़े पापा की तबियत तो ठीक है न तब देखें उनकी आखें कितनी लाल है तेरे आने के खबर सुनने के बाद राद भर तेरे बड़े पापा सोय नहीं इंगा बस चलता तो ये सुरज को भी दुबने नहीं देते सुरज को भी काजल जैसी पोती होती न वो भी दूबना भूल जाता देखें बड़े पापा हम कितने बड़े होगे बिसकल आपके बराबर हैं क्यों है न बूजी तो कितने बड़ी होगे बिट्टू मगर भाई साब के सामने तूटनी रहेगी जितना उन्होंने तुझे गोद में देखा था चलो चलो घर चले नहीं बड़े पापा तब तो आपको हमें गोद में उठाकर ले जाना पड़ेगा ओफ हमें आपको हमें चलो पेकाmostत कि एकिले पर FEMA देखा अपको ुझे से करभ़ेगे कि लैवरें का proposed a डफी में यपर में कितने रिविst य्यार ये रीवरें उन्होंने में खड़ में बस्य हो आवर W période कि बवर mile बस्जितो ऊवर हो एन्हावा झाल झाल किहां किहां… left stop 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 slid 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 stork oh come on come on come on sit down baby sit down ok अरे वाह, अलू के पराठे, आज तो हम अपनी काजल बिटिया को अपने हाथ से पराठा खिलाएंगे, लो बड़े पापा हम बड़े हो गए, अपने हाथ से खाएंगे पीटा, तू अपने हाँस से खाएगी, तीरह पेट तो भर जाएगा तेरे बड़े पापा का पेट कैसे भरेगा हमारे भाद से लीजी क्या हो कर रही ह Berry हम अपने भालू को खिला रहे हैं और भालू हमें नाच दिखाएगा क्या kyan kyan? नो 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 प्लीज प्लीज, प्लीज, क्या बड़े पापा, बच्पन में नहीं दिखा दे दे क्या? होचाय, होचाय, मैं दिखा दे क्या? घमरू, तू भी? मैं आत्मी नहीं, मुझे बेच्छ लगता भालू का डास हाँ, चलो, चलो रुक मनी, देखो नहीं, कैसे मेरे पीछे बड़ी हुई है इस उम्रे में मैं भालू का डास करूँगा क्या? बूजी, बोलिए न बच्चे जिद करे यह, दिखा देजिए न अरे धमरू, देर ताल यह, अरे कीर के आओ, उपर से बूले, बबाबा, बूले बया, बया, क्या सुट रही हुँ, चेची अमल पूल जैसी बच्ची पर किस करवचलेनी कोली चलाई केरे पड़े उससे भगवार करे उसकी भीवी अंधी हो जाए क्या अवलाब कुति का मीनी निकले नास मीते और कलमुहों की हिम्मत कैसे हुई तुछ पर नज़र डालन। जचाए, हाँ बड़े जचाची, जब हमने सुना कि बिटिया रानी पर हमला हुआ है, हमारी तो खड़े-खड़े बच गई। गोली काजल पर नहीं, पुलिस पर चलाई गई थी। भाई सब, गोली का कोई ही मान नहीं होता, वो यह नहीं देखती कि जिस सीने में वो घुस रही है, वो सीना किसका है। गोलियों को भी इतनी तवीज होती है कि फॉलादी सीने के सामने अदब से पेश आएं पिशंबर। बड़े जीटा जी, मुश्किल तो यह है कि आपकी सलामती के लिए किसमत को आपका साथ हर बात देना पड़ेगा। लेकिन दुस्मन की काम्याबी के लिए किसमत को उनका साथ जै-जै, सिर्फ एक बात देना पड़ेगा। तुम फिकर मत करो बनवारी, जिस दिन मेरी काजल का बाल भी पांका हुआ, उस दिन कयामत आ जाएगी। जेट जी, आप यह खूब हैं, आज ही मैंने अपने बाल साथ करवाय है और आज ही आप कयामत की बात करते हैं। अभी तो मैंने काजल बिट्या का लाया हुआ, शीविक शूट में नहीं पहना। आपके चूटी दादी भी काम नहीं है। दमरू विशंबर, तुम लोग जैनाराज जी की बेटी की शादी पर आ रहे हो न। ओ, मिनिस्टर साहब के यहां। अच्छा वो भाई साब आपने याद दिला दिया। मैं तो भूल ही गया था। अरे दमरू, सब को नाश्ता वाश्ता नहीं करवाओगे। करवाओंगा तू नहीं करवाओंगा। मैंने भी रिखिया। साम तो दूद पीते हैं। आप लोग क्या पिंगे। ना, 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 नगुंडा, ना, जाने जी, जाने जी। अच्छा मैं साब, इसाज़ती जी। गाजल पिटिया, छोटे दादा जा रहे हैं। प्रणाम करो। सुखी रहो, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे। तुम्हें हर अप्शकुन, हर अशुक्ची से बचाए रखे। तुम्हारा कभी अमंगर नहो। करता हैं। कि जाओ प्रणाम करेंप देवा हैं। तुम्हें रहें करता हैं। लगवावाल पिरूक्ची से बच्छाए रहें रहें। कि अच्छाए प्रेखे। आज तिरी कल मेरी बन्नों हो जाएगी शादी हाई ठीर कहाई सेर सपाता आज बोगाटा नेन लड़े पेंच बढ़े दर्द बढ़े मुझे सजना ने चो माचा न पर मैंने कहा पर मैंने कहा ना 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 प्यार के सादे में खादा हृृृृृृृ एBobर का यभाटा हाँ, आई वो वो कार्डा, आई वो वो कार्डा ओ जान वाँ, जरकों से तो आ, दिल जान से मैं आशिक हो तेरा पर मैंने कहा तीरा है क्या जा, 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 बेवफाजर जा, जा जा, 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 बेवफाजर जा, जा अज़ें छिर, छार की लूटलाइब के भल कर देगा तु ताता घर बैठी थी आलाम से मैं जट पे गई कुछ काम से मैं सीड़ी पे था वो चोर खड़ा निर्के अंदर था शोर बढ़ा माहर गली में सन नाटा आई वो वो पाचा आई वो वो पाचा नेनी कप करकी आई हो तो दीवर में बाच आई हो नो जाने नजर मुझे किसकी लगी हिचच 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 की लगी रभाःच की लगी जो पानी पेओ तो रिसकी लगी जो प्यार करों तो रिस्क लगे कर शरम जुमी छोड मझे मैं काची की हो मत तोड मुझे मेरा कजरा ख़ जाएगा मेरा कजरा धुल जाएगा मेरा पाउदर पन जाएगा मता जाएगा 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 कजर ब्यावे तुझे खुशनाश्ते देख मुझे ऐसा लगा जब तेरी भी डोली मुझे जल्दी भेजनी पड़ेगी बड़े पापा, I don't like you आप बड़े बदमाश है क्या करूँ, बदमाशों के साथ जो रहता हूँ सोबत कासर तो पढ़ी जाता है ना आप हमें इतनी दूर इसलिए भेज रहें अुई, बड़े भापा, क्या दो हुँח क्याञर क्या दो क्या बुदमाशों के साथ क्यायर घ्य क्या्यर उर किरो मुष्ए हृअ करण अआपक हां हलो हम grad infantry के और करे मोड है और साथ सो एक के नाकबंदी कर दो, रेलवे स्टेशन, बस्टेंड, एयरपोर्ट, सब रास्टे बंद कर दो सर पहले आप पट्टी तो बान जी जल्दी करो डॉक्टर हाँ, just a minute, we are on the line, headquarters, hello headquarters, हाँ, कुछ पता चला हाँ, हाँ, जेट जी, ये सब क्या हो गया, अभी तो हमारी बिट्टो ने सोलवा सावज भी नहीं देखा था, मैं तो कहती हूँ, आज लगे हरामजादों को, सूवर की जने होंगे, जो हमारी बिट्टो को उठाया जाँ, पत्ता ने उसके साथ क्या सुलू कर रहे होंगे, कुछ नहीं होगा, उससे कुछ होए नहीं सकता हासला रखिये भाई साब, काजल मिल जाएगी किस हाथ में मिल गी है तो भगवान ही जाने तुस मेरे बड़े पापुक नहीं जाते, अगर मुझे कुछ हो गया न, तो तुम्हे जिन्दा नहीं छोड़े कुम्हे ऑी जिन्दा coefficient होए जिन्दाइएएएएएगte कि आपियु姊ना कुम्हेएएएएएएए जिन्दाइएएएएएएए जर फल则एप। लड़की को हमारे हवाले कर दे बाबू तुनतार है क्या कर दो कर दो कर दो कि भी है भी है कुरूर परल्च मुण और दो मुद्या कांध झाट किष्ञार प्छॉण कि एक जा जो brokers प्रता गचैंखाए यंई! अगर एक घंटे के अंदर मेरी बच्ची नहीं मिली, तो मैं कानून अपने हाथों में ले रूँगा, जो लोग बारूत के ही जुबान समझते हैं, उन्हें अच्छी तरह से समझा दूगा मैं बार साब काजल, काजल को कुछ नहीं होगा पापा, बार साब काजल हागी काजल, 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 मेरी बच्ची, मेरी जान तु मज़ो छोल कर काज़ दिगी ती मेरी बच्ची, तु कहां थी मेरी बच्ची, मेरी जान बड़े पापा, हम तो मरी गए होते, अगर ये वकपर आगर हमें नहीं बचाते इधर ओनो जुमान इस्पेक्टर बूजी क्या ना में तुमारा करन, करते क्या हो, जंग, किस से, भूग से, बेकारी से, अपनी किस्मत से और अपने आप से तुम परसो मुझे मेरे आफिस में में बिलो, जिन आओ रुकमनी, अच्छा हुआ हमारे बिटो सरी सलामत वापस आ गए काजर बेटा, इनका शुक्रियादा करो हम इनका शुक्रियादा नहीं करेंगी, बड़े पापा, शुक्रियादा करने से एहसान खत्म हो जाता है, और अगर एहसान खत्म हो जाए, तो तोस्ती कैसे शुरूग होगी? पुलिस शहर का चपा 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 चांदे ये बिशमबर सेथ, आपने वादा के दफ पुलिस से बचाने के लिए, आप हमें किसी मैफूद जगे पर बेज देंगे, काली, मेरे प्यारे जीटा जी, अपने वादे के मुचाबे, तुम लोगों को उच जगा पे बेज जगे, जहाँ पे सूरिय दे सिंटो क्या, तुम अपने हाप को भी नी ढूँच रखोंगे, मार्जे आग इंदर, जी पबजी, मिट्टी को मिट्टी के हवाले कर दो, जय जय क्या हो गया भाई साथ, मैं आज किसी और ही सुरिय दर सिंटो को देख रही हूं मैंने कभी पहाड़ों को हिलते भी नहीं दिखा पहाड़ों के ओलाद नहीं होती रुक्मनी, ओलाद, ओलाद आदमी को कमजोर कर देती है आप ऐसा क्यूं सोच रहे हैं? सोचना पड़ता है, पता नहीं कौन मेरी पीच पीशे मुझ पर वार कर रहा है मुझे डर है कि कहीं मेरी बर्दी, मेरी पच्छी के लिए विशापना बन जाए मैं समझते हूं ऐसा, मैंने तो काजल को सिरफ पाला है जब मैं उसके लिए तनी परशान हो सकती हूं तो आपका क्या हाल होता होगा? आपकी जान और जहान दोने तो काजल है तुमने काजल को सिरफ पाला ही नहीं, रुखमनी तुम तो उसकी परवरिश में अपना घर बसाना भी भूल गई तुम ना होती तो मुझ जैसा अख़ड पुलिस ओफिसर अपने आरून और कीता की आखरी निशानी को कैसे संभालता आपने भी तो एक बेसारा को अपनी बहन का तरचा दिया मुझे काजल की बुवजी बना दिया रुखमनी, सोच रहा हूँ के काजल को तुम्हारे साथ सुंदर नगर भेज दू सुंदर नगर? रोशनलाल जी के पास? रोशनलाल मेरे बच्पन का दोस्त है और फिर उसका पोता रोहित आर्मी में डॉक्टर भी बन गया है वहां काजल महफूज भी रहेगी और अगर काजल और रोहित ने एक दूसरे को पसंद कर लिया तो उन दोनों की शादी भी करवा देंगे लेकिन आपको लगीन है क्या आपके कहने से काजल चल जाएगी? हां रुक्मनी हां सोचा था कि इस बार उसे जी भरके देखूँगा उसके साथ वक्त गुजारूँगा, उसके साथ खेरूँगा मगर उससे सुंदर नगर जाना ही होगा रुक्मनी काजल को सुंदर नगर जाना ही होगा कमें हां तो करन, कौन-कौन है तुम्हारे घर में? चन फाके, चन टूटे हुए सपने और एक बिमार मा मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? मेरे जैसे नौजवानों को सिर्फ एक मौका चाहिए, सर कि अपनी आवार्गी को हिंदुस्तान की जिंदगी पर कुर्बां कर सके कैसा मौका चाहते हो तुम? वो मौका जिसे इस मुलक में नौकरी कहते है नौकरी खत्रे की हो तो… मौत भी हो सकती है मौत तो मुफ्त में बन्दावे कमिश्टर साब जान तो जिन्दगी लेती है जिन्दगी से बहुत नाराज रखते हो जिन्दगी से नहीं, अपने आप से तो आज से ये नाराज़गी खत्म हो ही समझो, बढ़े तुम्हारी नौकरी पक्की है करना क्या होगा मुझे? मेरी जान की इफासत आपकी जान? मेरी पोती काजल लेकिन आपके पास तो इतनी पुलिस है फिर इस काम के लिए मुझे ही क्यों? पुलिस की माजूदगी की वज़ा से काजल हमेशा दुश्मनों की नजर और उनके निशाने की जद में रहेगी और मैं उसे महफूज रखना चाहता हूँ फिर मुझ पर यकिन की वज़ा? मेरा विश्वास वरना सूर्य देव सिंग तो अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता आज से तुम काजल के बोडिगार्ड हो जाओ, सुंदर नगर जाने की तेयारी करो सर, जाने से पहले मैं अपनी माँ से मिलना चाहूँगा ओके तैंक्यू सर्थ करन, तुमने अपनी तंखा के बारे में कुछ नहीं पूचा जो सूर्य देव सिंग अपनी परचाई तक का यकीन नहीं करता उसका यकीन ही मेरा मुआपजा है और बाकी जो आप देंगे, वो मेरा इनाम होगा घटबाई सर्थ दॉक्टर साब कहते हैं, फिकर करने की कोई बात नहीं है तु चलती ठीक हो जाएगी मुझे मुझे घर ले चल ले चलूगा जब तु बिल्कुल ठीक हो जाएगी न तुझे घर ले चलूगा ये ठीक कहता है बहन जी आप बहुत कुछ नसीब है जो आपको करन जैसा बेटा मिला अच्छा मा, मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ डॉक्टर साब तेरा पूरा ख्याल रखेंगे अपना ख्याल रखना पता नहीं मेरे लिए कहा कहा मरता रहता है यह जिन्दगी भी तो तेरी दी हुई है तेरे लिए नहीं मरूँगा तो किस के लिए मरूँगा अच्छा मा, चलता हूँ भखवा हूं तुझे काम यह भी दे आई डॉक्टर डॉक्टर साब इन रुपयों का मेरे लिए इतना ही मोल है कि इनकी वज़े से मेरी मा की जान बची यह लीजिए सरुवत पड़ी तो और लाँगा अब मेरी मा के इलाज में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए डॉंट बरी, मासला रखो एक अजनभी लड़के को काजल का बॉड़ीगर बना दिया वो अजनभी नहीं है रुकमनी मैंने उसके बारे में सब कुछ पता कर लिया शहीद फॉजी का बेटा है मा बीमार है, हस्पताद में है आपके पुलिस फोर्स में कोई काबिल आदमी नहीं है जो काजल की हिवाज़त कर सके प्रावल्स तो बहुत सारे ऑफिसर्स है लेकिन काजल के साथ कोई पुलिस का आदमी नहीं चाहता पुलिस होगी तो काजल दुशमन की नजर में आ सकती है धोगा को सकता है धोगा तो खा गया काजल की मौत उसकी जिनतगी की खाजत करेगी वा जिड़ा जिवा वा जज़ा है बनवारी बास को धोका देने के लिए बास से भी उपर उनना पड़ता है सूरिय देव सिंग इतना शातिर है कि जमीन पर रिंगने वाले खीडों की जरा से चुमबिश प्यूज की निगास बच रहे सकती उसका भरोसा जीतने के लिए हमें एक ऐसाद मी चाहिए था जिस पर सूरिय देव सिंग के शक का साया भी न पर सके हमारी किसमत अच्छी थी कि हमें करन मिल गया सुन्दर नगर और सारी जाइदाद हासल करने के लिए हम कोई भी किम चुका सकते हैं लेकन याद रहे यह कतलएक आदसा करना चाहिए एकसिडंट ऐसा ही हो गा हाद रहे से क्या है Мы Woran खला का क्या हुआ मेरा पुजा का सामान ने मा और पीन सě खताल शना हा अब हात लगाvat पकर सामान को बांदेने के तमदकर मुझे नहीं आता पूजी, पूजी, हम नहीं जाएंगे, समझाए न बड़े पापा को, कामि जंदल में बेज रहे हैं, पूजी, तेरे बगार तो पनवास में बड़े पापा रहेंगे, अरे डम रो, बड़े पापा, सब चीज़ें गाड़ी में रख दी हैं न, जी, सिर्फ महीं बाहर में, बड़े पापा, प्लेज, बेटा, बिट्टू, बूजी, बच्छी, करण, ये सिर्फ तुम्हारी ड्यूटी ही नहीं, बलके तुम्हारी जिम्मेदारी भी है, मैं जानता हूं सर, ये रही पिस्तॉल, और ये रहा तुम्हारा डाइसेंस, सुहाना सफर और ये मौसम हसे, मुझे लगता ये पैल-गाड़ी सुन्दर नगर अगले साल पहुँचेगी, क्यों डम्रू, अगर पहले पता होता, तो एक साल का राशन साथ में लेके निकल के न, अरे देखो मा साइकल वाला भी हमारे आगे निकल गया, चुप करो तुम में लेके में लेके में ओ सकिनाः, तो वाल में ने पता होता नगरो के शिजह का मता जिक और वहान साथ मूशके जना ने कि आपके रहान कि मस्ति गज़ा MON तो बहुख करने और झांपहुख क्या हो गया तो पहुखर पहुखिए लेकिन छोट ही नहीं रहसे की जबनो, बात है करने को बहुत टाइप पड़ा है पहले जीप में से समय को उठाके लाओ जाओ, जाओ, चालू चालू, चालू, चालू सतके जवा, मैं तो समझे मैं विलायती गुट्डा है तु कोन है? डमरू ये धन्नो है भेरा चाचा की बेटी और धन्नो ये डमरू है पीपी जी ये पच्टा भी है ये तिरिफ नाम का डमरू है ये कमरबार, मेरा मादा कुड़ा है न डमरू, वहाँ क्या पबब कर रहे हूँ चलो, जल्दी से समान उठाओ भेंजी, ये ड्राइवर जी का क्या करना है ये इतने सोएंगे ये ड्राइवर नहीं है इनका नाम करन है बिट्टू के बॉडिगार है तेरे साब ने हिफाज़त के लिए भीजा है इनके रहने का बंदबस कर दो आच्छा जी आच्छा चलो, जल्दी हाथ लगाँ कियूं देखने के लिए कि करन कलजुग सब कर जाओ फटके जाओं कालो, और जाण चालू वैन जी के समें ऊपर वाले कमरे में और बार्ट काश मारए कमरे में पर फठके बादिगार जी आप वा मरे साथ आए ये पॉर्ट्रेन में पैदा हुआ था क्या फटके जाओं, तुझी किसे पता सिगनल तोड़ तोड़ के जा रहा है, इसको बोल स्टेशन आ गया है अमराना दन बालमन चन दिल की वाँ सत्के जावा बीबी जी, गुड़ गुड मॉर्नीं गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग यहां की सुपर कितने खुबसूरत है न? यह पहाड की सुपर है बीबी जी, महमानों को इसी तरह जगाती है सत्के जावा हेलो, कौन बोल रहे है जी? साब श्याव, सत्के जावा हलो, बड़े पापा बेटा कैसे हो, ठीक चाथ पहुचके? हाँ बड़े पापा बेटा बोर तो नहीं हो रहे नहीं बड़े पापा, लेकिन आपका बार है मैं बहुत जल्दी आओंगा कैसा लग रहा है वहाँ? बहुत अच्छा लग रहा है बड़े पापा एक मेंट बूजी से बात करिये हाँ, दो गुदमर्ट अरे रुकमनी, क्या हुआ? काओं के धुनमिटे तो चननर रावे होते है आपपना गाल मखेगा जी, के अपू में? सतके जामा, जरा स्टेड़ी लगा कर मुंडे से मेरी चोली तो उतार दे न कर बंदर चुराने कया था यहां के बंदर चोली चुराते है? पहाड़ों के बंदर ऐसे ही होते है जी कैसे होते है जी? बेलकुल तुम्हारी तरह काजाल पुतर, बित्या, लग जाए अपने अंकल देशे अब में दिन्नू ठंड़ हाई रोहित, कैसे हो? एस यूजल, खुद हसता हुआ, दूसरों को हसाता हुआ काज़, अपना रोहित इतना खुश नसीब है के सारी दुनिया के लोग इसके सामने अपना दिल खोल के रखते हैं अच्छा? खोलता तो मैं हूँ, लोग तो सिर्फ अपने दिन मेरे हावाले कर देते है Mr. Heart Specialist, कहीं मरीदों को ठीक करते करते खोद दिल के मरीद मत पंचाना ओ, वेलसे, वेलसे रॉषनलाल जी, नमस्ते नमस्ते पैंगी, नमस्ते वुल्व न पठ्छा हमादा किते हैं अरे रॉषनलाल जी, आप तो जानते हैं अंकल को यहाँ बलाने का एक आइडिया है मेरे पास आप और मैं मिलकर काजल को kidnap कर लेते हैं मुझे kidnap करना सारा मुश्किल है मेरा bodyguard जो है Bodyguard? जी हाँ, काजल के हिफाज़त के लिए तो काजल के हिफाज़त के क्या दुरूरत है? करन, यह रॉषनलाल जी है ओ, हलो, यंग मैन, शेक हैंड हलो, सर् ओ, मैं क्या? ग्रिप तो तुम्हारी बड़ी दुरूरत है तो कि चेरे पे मुस्कराट काम है मेरी duty मुस्कराने की नहीं काजल के हिफाज़त करने की है Well said, well said, I'm impressed Hi, I'm Rohit कभी कोई दिल की शिगायत हो, तो जरूर याद करना अच्छा मैं चलता हूँ पता नहीं कौन से दिन मेरे इंतजार कर रहा हो और दादू, आप शायद भूल रहे हैं आपको भी टेंडर की मीटिंग में जाना है ओ, लोशी आपा काजल बिटिया, तु तो जरूर मेरे बिजनस दा उखसान करवा के रहेंगी जब पहने जिन मेरे यह आदत होए कि मैं अपने टेंडर में जिक पूल लिया तो ओक्यो, क्यो, क्यो, क्यो और पहन जी अज रात नू तुम सब दा दिनर जा दिनर बाई मैं तो ना दो के आया, ओ, राम जी तौवल भी सात ला या, शड़ भी पहन के आया हो मेरी पैंटर किदर है वह राम जी पतोलोन किदर है वह राम य सुदर नगर तो कमाल की जगे, यह आनू खुले आमडोडी हो जातीए यहाह के बंदर तो चोलिया उठा के ली जाती यह ताहिं मेरी पैंट तो नही उडग लेगो, मेरी मेरी पैंट के तर है? वो रा मुछे दमरू रुक यार, हैables मेरी पैंट कहाרא तो,altung तो, मत बागा, माखआ, बागा, बागा, अरए लिकली अधिर तो, जाना कहीं तुम, इसी तो नहीं धूण रहे हो एको मेरे पैंट की साथ क्या कर रही है तांका लगा रही है तांका लगा रही है तांका भजा रही है है सतके जावां देख गंदू मेरे से मजाग मत कर मुझे काजल नेम सबसाथ में दिनर लेने जाना है समझे I am already toilet too late गर का गर्म गरम खाना छोड़के होटल का ठंडा खाना खाएगा क्या सतके जाओं अरे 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 वहां बहुत बहुत देख रही है आपका किदर है तांका आजा देखा रोःट, हाँ कrial बाड़ है…… दुन्या में इतने सारे लोग है … इतने सारे नाम है लेकिन कोई एक नाम होता है जिसे सुनकर दिल ध़ड़कने लगता है यसा क्यू होता है रोःट वो तो मुझे नहीं पता काज़ण लेकिन हाँ, इतना जरू कह सकता हूँ कि दिल सिर्फ धड़तने की बाशुजनता है, उसे यह नहीं पता होता हूँ, वो क्यों धड़क रहा है, किस के लिए धड़क रहा है? ये दिल भी क्या चीज है रोए? वे रोए पुतर, प्रेंट काफी हो गई, अब खाना शाना भी हो जाए, खूड़क रहती ही पिछले दो केक्टे से, कदम से कदम मिलाकर, कभी दो इंची दर, कभी दो उंची दर, कभी दो उंची दर, क्ये विलाए थी नाच नाच है क्या? करन बेटे, ये दस्ततखान एक ऐसी दगा है, जहाँ दो इंसान साथ बैठकर, रुट्टिया तोड़ते हैं और दिल जोड़ते है और रोहित दू काजल को सुन्दर नगर की सहर कब करवाए गा? इन्ही दूसरों के दिल चीजने से फुरसत मिले तब ना? दादू, कल ये डॉक्टर तमाम बेवार दिनों से चुट्टी लेकर इस सहतमन दिन को बहलाने के लिए एक ऐसी जगह ले जाएगा जहांकि खुबसूरती देखकर एक शेहनशा अपना ताज, एक सिपाई अपनी तलवार और एक इनसान अपना दिन लेगाल का रग दे तुम नदी देख रही हो ना, अपना महिवाद था ना महिवाद, उसकी गर्फेंट सोनी, उसी नदी पर बेचारी एक कच्छे गड़े पा तेहर के गई और ढूपके बर गई अपना मैं यह था, उसी यह कही कोई ने कोई गिर के बर जाती, अभी पिछले साल यह एक लड़की यह तो गिर के बरेगे जाए करन, एसकिस देखरे किया हो गया कि आफने करा yn जए बहलो मैं करन, क्या वबाई का करे? कुछ नहीं, यार तुम्हारी आखें बड़ी अजीव हैं, ऐसी आखें या तो किसी दीवाने की होती हैं, या फिर किसी कातल की तुम्हें क्या लगता है, भाई पास आने से डर ट्रोहित, एक बात बताओ, अगर कोई लड़का किसी लड़के को लिफ्ट न दे, तो लड़की को क्या करना चाहिए? वरी सिंपल, किसी और लड़के से लिफ्ट मंग लेनी चाहिए क्यों इंपॉसिबल, मेरी सहली की जिंदेगी का सवाल है और तुम, तुम इतनी लव स्टोरीज पढ़ते हो, बताओ ना The whole thing is very simple, गाजर, अपनी सहली को बोलो की कोई problem create करे Problem? ऐसी problem की लड़के को लड़की से हमदर्दी हो जाए एक बार हमदर्दी हो गई, तो सौँ में से नबबे मौको पर हमदर्दी प्यार में बदल जाती है और बागी 10 मौको पर? Very simple, शादी यह क्या कर रही है आप? You see, मेरी problem है, और मेरी problem यह कि मेरी problem नहीं समझता अगर मैंसे problem बताओ तो problem, अगर नहीं बताओ तो problem, जब तक मेरी problem उसकी problem नहीं बन जाती, मेरी problem solve नहीं होती और उसकी problem यह कि उसकी problem नहीं Very big problem, मगर इस problem में इस विचारे bell को क्यो problem में डाल रही हो? Hindi, सुन नहीं देखतर कर दमने No problem, no problem No problem काजर C gateway قझ、 क्या देखेंग उखने काजर के जिन्द की हमाने जाओ जाके काजय को बचाओ जाओ जाओ कि एलको ही जाओ कि एलको ही जाओ 25 एफैंटें सुआज। एफाँ आघँड़ में छॉड़ी आड़ा ने ने नदाए चाहराई आपके में गांचे निंगरी आपके दुगाली आई अरे क्या बच्चों की तरह चीख रही हो अभी तक ना दो मिरट में चलांगे लगाने लगोगी और याद रखना आगे से बैल को अपने पीछे नहीं आगे भगाना पर रोहेत मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा है कहीं मेरा हाट फेल न हो जाए लड़कियों का दिल अक्सर उनके घुटनों में होता है इतनी जल्दी नहीं होगा रोहेत हलो साफ मैं डमरू तरह रामनत को फोन देना मुझे इनको आरे बेवकूप मैंने तेरे लिए फोन नहीं किया मुझे काजल से बात करनी है काजल हलो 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 बड़े पापा कैसी हो बेटा हम बिस्तर में है क्या हुआ हम गिर गए थे बड़े पापा कहां कैसे करन कहा था भुलाओं से बड़े पापा हम ठीक है हमारी गलती थी डॉंट वारी हम फाइन हाँ बेटा तुम्हारा वहां दिल लग गया है ना लग रहा है बड़े पापा हमने तो यहां एक दोस्त भी बना लिया अच्छा अच्छा तुम्हारा दोस्त तुम्हारा ख्याल रखता है कि नहीं बहुत ख्याल रखता है बड़े पापा तुम्हें पसंद है हाँ बड़े पापा، पर बोलता है बहुत कम है, हसता तो बिल्कुल नहीं बेटा, तुम तो पत्थर में भी जान डाल सकती हो, उसे हसना भी सिखा दो सिखा देंगे बड़े पापा सब सिखा देंगे आप भरोसा रखे असना बोलना तो क्या उसे नाचना गाना भी सिखा देंगे पर आपका बारे, बड़े पापा, हमें जरूरी बात करनी है हाँ, तो फोन पर बोलो न, बेटा फोन पर नहीं, बड़े पापा, हमें शरव माती है आपको यहां आना पड़ेगा ठीक है, ठीक है, मैं आऊँगा बाई जुख जाओगा तुख जाओगा गोजए या रून लाई बिट्टु प्लीस जिद मत करो अच्छा आंटी में चलता हूँ अच्छा बाहर रोहेट करन ने साथ चलो कुछ दवाईया देनी है यार करन तुभे लड़किया समझ में आती है मैं कुछ समझे नहीं कमाल है लड़कियों का कहती कुछ है मतलब कुछ और होता है पूछती कुछ है सुनना कुछ और चाती है मैं कई लड़कियों के दिल खोन के देख चुका हूँ लगते सब नामल है अगर होते नहीं मुझे इस मामनी में कोई तरज़वा नहीं लगी चाप बीबी जी लगता है आपर किसने जदू टोना कर दिया है लगी में आपकी नदर उतार देती है इस रोब का कोई इलाज नहीं दन्नौ है रे हाई सत के जवाँ कौन कुछ नसीब है वा इसने मेरी जान बचा कर मेरी जान ले ली सची तो फिर मैं आपको कर छूड़ियों वारे मंदर मिले चलूँगी कितनी प्यारी प्यारी चूड़िया है धन्नौ बीबी जी ये तो मुरादों वानी चूड़िया है इस मंदर की यही तो मानता है कोई लड़की अपने पसंद की चूडिया लेकर देवी के चरणों से पवित्र करके पहने और जिस लड़के से वो प्यार करती है वो उन चूडियों को छूले तो समझो, चटमंग नी पढ़ बया सुपकी जावा हमे चूडिया चाहिए धन्नो कौँचे रंगे दू? सभी रंगों की बिट्टू, ये प्रशाद सबको बान दू जी बैरुसिंग चल दी करो यार, भब भूख लग रही है रोहित, ये प्रशाद है, खाना नहीं सेम तिंग काजल करन ले लो यार ये प्रशाद समझ के दे रही है तुम मिठा ही समझ के खालो, सिंपल करके तुम मिठी करके तुम मुव़ olması उखुम उचके ! हुआ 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 हुआ! हुआ है! बैमान प्यारे, बड़ जलम क्यारे, छोटी सी उमर में ये दर्द प्यारे बैमान प्यारे, बड़ जलम क्यारे, छोटी सी उमर में ये दर्द प्यारे जिसका इलाज नहीं कोई और अगा मुझे रुग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई और अगा मुझे रुग बोलगा चुप गया प्यारे पातार में, जान है मेरे बसमुश के में कुछ मुझे प्यार नहीं करना था यू बे मौत नहीं मरना था सारा कसूर हो तो मुझे का पसंड़ भिया सारा कसूर हो तो मुझे का पसंड़ भिया हुआ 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 है जुक गए कि मुने न कजरारे मर गई है में शरम के मारे चुप से प्यार के जादू चल गए हम दोनों के नाम बदल गए बन गई तू, महभूबा मथ तेरा महभूब बन गया बन गए तू महभूबा मत तेरा महभूब बन गया बीमार भी आरे हैं जुल्म की आरे हैं चोटी से उमर में ये दर्द भी आरे जिसका इलाज नहीं कोई यो रखा मुझे रोग बोलगा जिसका इलाज नहीं कोई और अब कोचे रोग बोलगा जल्लो ये तुम एदर मुढ के देखता भी नहीं प्यार क्या खाप करेगा अरे सत्के जावा भीबी जी करेगा जरूर करेगा आप भगवान का नाम लेके एक से बारा तक एक ही सांस में बोल दीजेगा अगर बारा खतम होने से पहले उसने मुढ कर देख लिया तो समझ लीजेगा सत्के जावान सच्छी? ठीक है एक दो तीन चाथ पान छे ताथ आठ नो तस गैरा धनौक सवा गैरा साड़ गैरा पॉने बारा पाजी फलटके देख जो तो पूरी के बारा बच जाएंगे पाजल अभीकर जिंदा है क्यों? इसे मैं उसकी खुशकिस्मती समझू या तुम्हारी नाकाम या भी मुझे सही मौके का इंतजार है मैं और इंतजार नहीं कर सकता उसका कल कभी नहीं आना चाहिए यह सुद्र अगर भी कमाल की जगह है यहां हर देव कोने को पॉइंट है कहीं पर संसेट पॉइंट है कहीं तो लोव पॉइंट है और डमरू मैं है तू तो सुसाइट पॉइंट है बीबी जी धन्नो यह किसकी आवाज है यह महुआ के आवाज है बीबी जी महुआ यह स्पार की लड़की महुआ जिसे उस स्पार की लड़की से प्यार हो गया था लगर दोनों गाव में दुश्मन थी गाव़वालों को उँघर कबूल नहीं था एक रात एक रत जब महुवा अपने आशिक से मिलने उस पर पहुंची, तो गावालों इसे माल डाला, माल डाला? वो रोती रही, मुझे कुवारा नहीं मरना, एक बार अपने मांग में अपने आशिक के नाम का सिंदुर भर लू, दिल चाहे माल डालना, मगर जालिवो उने एक न सुने, फिर? फिर, फिर लड़के न जब अपनी महुवा की लाश को देखा, तो वही पिचीखा और ठेर हो उसके बार, उसके बार दोनों की मजारे यहां बना दी गई, कहते हैं, आज भी इन वाधियों में महुवा की आवाज गुशती रहती है, प्यार करने वालों का ऐसा अन्जाम, धन्नो, हम इन मजारों को देखना चाहते हैं, सत के जाहां, अरे बिचुची, जाह संबल के, यह दम्रू काँ चो लगया? मेरा निकजियां तोता में, देखो किंज खिलाता में, दर गई? आथ जाओ डरातों में, सत्ची? करवाया सत्ची, जाओ गरातों में, सत्ची? वडिब की शाम, क्सी से खिलाओ, भी जाओ तो यह इल्ट नहार कि लूसेए पान स hmm इंघ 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 कि उल्ट को अwnieते हो एंघ लुग Richardson हुँ है Awwww इंग ईंग में इंग समय स कर दोड़ इंग और गल ucci में सेंगे इंग एंग बुर रहो बुर कля के लोगे लोना लोगे लोगें बुरू बेलाए, बेलाए, बेलाए! गझेलाए! कर दो कर दो झाल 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 प्रुट प्रूछ नहां हुआ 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 हु करदा है हाथ देखाओ मेरी जान बचाना तुम्हारी बहदुरी थी लेकिन जखम को जखम नहीं समझना बहदुरी नहीं बेवकूफी होती है तुम्हें पता है कभी-कभी छोटे से छोटे जखम भी वक्त पर ना इलाज करने से नासूर बन जाते हैं जान भी जा सकती है अब तुम सोचोगे तुम्हारी जान गई तुम मुझे क्या एक बोडिगार जाएगा दूसरा आएगा और अगर तुम यह समझते हो तो तुम से बड़ा बेवकूफ इस दुनिया में मुझे नहीं मिलेगा और मुझे चाहिए भी नहीं तुम काफी हो काजल यह खेलने की चीज नहीं है जान चाह सकती है जानती हूँ और यह भी जानती हूँ कि तुम मेरी जान लेने आया हूँ कहना क्या चाहती हूँ वही सच विदिन रात तुम्हारी आँखों में देखती हूँ वो सच जो तुम कहना चाहते हूँ मगर कहनी बाते है कौन सा सच? यही, यह तुम्हे अपनी जान से ज्यादा, मेरी जान प्यारी है इसी सच ने तु मेरी जान ले ली करन और मैं मर गई तुम पागल हो गई हो तुम गातल, मैं पागल जोड़ी अच्छी रहे के न मेरे ख्याल से हमें वापस चलना चाहिए अब कोई वापसी नहीं करन मैं यहां महवा की मजार पर यही कसम खाने आथी तुम्हारे सामने कि हमारे प्यार का अंजाम यह मजारे नहीं विवा की वेदी होगी नेनों में महवूब के देखूंगी मैं डूब के शादे के बाद मैं मर जाओं थो हम नहीं कवारा नहीं मरना कवारा नहीं मरना साहिल पे बैठी के जर्या की दूपा नता नजारा नहीं करना कवारा नहीं मरना ये लाज का घूंगट खोलूगी ये बाड मैं सबसे बोलूगी ये बाड मैं सबसे बोलूगी मेरे घरवालों चुक रहने का तुम उछे इशारा नहीं करना, तवारा नहीं मरना चाचुट की पर सिंदूर वका, चली से मेरी मान सजा चाचुट की पर सिंदूर वका, चली से मेरी मान सजा मैं मर गई तो लेके मेरा नाम सूँ कुकारा नहीं करना, तवारा नहीं मरना पानी में आग लगानी है, इस दिल पर चोक भी शानी है पानी में आग लगानी है, इस दिल पर चोक भी खानी है, तसना है रोना है जीना है दिल खाम के गुजारा नहीं करना, तवारा नहीं मरना हाँ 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 तिलना अर्मान निकल जाए, तिर चाहे जान निकल जाए तिल बार मान निकल जाए, तिर चाहे जान निकल जाए ओ दुनिया वालों सुम्दा दिलों को जुदा खुदारा नहीं करना, कवारा नहीं मरना कवारा नहीं मरना, कवारा नहीं मरना खाँ आशे वांण है अँअअई, मुझे प्यार नहीं हो सकता प्यार नहीं कर सकता ये तो खायओ, कवे अगर यह काम है, सबना है, तो मुझे इससे लड़ने की जरुवत क्या है, मेरे अंदर कौन है, जो मेरे खिलाफ बगावत कर रहा है, मेरे दिल नहीं मेरा दुश्मत क्यों बंदा जा रहा है, क्यों मैं उसे सब कुछ बता दूगा, वो मुझसे नफरत करने लगेगी, तभी, तभी मुझे ये मुक्ती मिलेगी, सब कुछ बता दूगा मैं, सब कुछ मैं तुम्हारी जान का सौधा कर चुका हूँ, मैं यहां तुम्हारी हत्या करने आया था गरन, तुम भी जाग रहे हो, हमें भी नीन नहीं आई, शायद इसी को प्यार कहते है, है न? गाजल, मैं तुम से कुछ कहना चाता। पहले पसीना तो पोच लो, लगता है किसी से लड रहे हो मैं वो नहीं हूँ जो तुम मझे समझती हो हम जानते हैं क्या जानती हो तुम? प्यार सब बता देता है गाजल, यह नहीं भी प्यार है काजल, मैं तुम्हें कैसे समझाओ? यह मजबूरी भी प्यार है इसे पढ़ लेगा, मैंने इसमें अपनी सारी असलियत लेती है हमने तुम्हारी आखे पढ़़ ले, हमें बुक्च नहीं पढ़UU काजल असली Presidential इस काघज में है hrlich कारन हमारे दिल में है अब तुम भी कुबूर करल करन कि तुम्हें हम से प्यार है मुझे जो कबूर करना है वो सब इस काघज में तर्च है हम तुम्हारे मुझे सुनना चाहते हैं नहीं, कभी नहीं अगर कुबूल नहीं कर सकते हो कि तुम हमसे प्यार करते हो तो लो, हमने एक आगस भाट अब तो तुम्हें अपने मुझे कुबूल करना ही पड़ेगा मैं करता तुम्हारे इंकार में इतना जनून है तो इकरार का आलम क्या होगा तुम यहां से चली जाओ काजर कहां कहां से निकालोगे हमें करन सीने में जिस रफटार से गोली उतरती है उससे ज्यादा रफटार से प्यार यह नफरत है प्यार से ये नफरत भी प्यार है ये नफरत भी प्यार है और रामाएंड जैसे गर्म्त की रचना की बोलो सिया वराराम चंदर की जै करन तुम भी आ हात आगे बढ़ा अरे बंधवालो यार कोई हतकड़ी थोड़ी है हाँ पुतर ये तो हतकड़ी से भी ज्यादा मजबूत चीज आगी हतकड़ी नू तुसी चापी नाल खोड़ सकते हो किसी कोई चापी ही नहीं इक दफ़ा बांधिया ना तो बंध गए अपने देश में हर चीज का मीनिंग है जो अपने आप से लड़ता है वो हमेशा हार जाता है तुम ये जंग हार चुके हो करण नहीं हरकिस नहीं तुम अपने आप से जूट बोल सकते हो करण हमसे नहीं ये जूट नहीं सच है Look at me. हमारी आँखो में देखो और कहो कि तुम्हें हमसे प्यार नहीं. Gajal. बोलो, Gharan. Gajal, मैं... मैं कुछ नहीं जालता. जो तुम नहीं जानते हैं, हमारी जूडिया जानते हैं. तुम्हारे सिवा सारी कायनाद चानते हैं. तुम्हें हमसे प्यार हैं. जो हमें देखकर तुम्हारे रोम रोम में किरन की तरह फूट रहा हैं. पिर ये कौन है, जो हमें छूने के लिए तुम्हारी उंग्लियों में तडप रहा हैं. वो जो भी है, आए उसे खत्म कर दूगा. जिसे तुम खत्म करना चाहते हूँ, वो तुमसे बहुत बढ़ा है, करन वो तुमसे ज्यादा ताकतवर है उससे पहाडों को चीर कर दूद के दर्या निकाले उससे तपने रेकिस्तान को अपने नंगे पैरों का महरम बनाए उससे टकराकर पत्थर भी तूट गए, वो आशिक है गरन, आशिक मुझे नफरत है उससे क्योंकि तुम्हें प्यार है हमसे कबूल कर लो, कि तुम हमसे प्यार करते है मर जाओंगा, लेकिन कबूर नहीं करोगा ऐसी कसम मतलो, जो तुमने पहाना सको तुट जाओंगा, लेकिन कसम नहीं तोड़ूंगा तो हमें भी इस नदी की कसम हम तुमसे कबूल कर वाकर रहेंगे यह सोनी महिवाल की नदी है प्रेमियों के लिए इसका जल गंगा जल से भी पवित्र है अज इस जल को हम अपनी हतेली में उठाकर सौगंत खाते हैं अगर हमारे हतेली का जल गिर जाने तक तुम ने कबूल नहीं किया तो हम समझेंगे हमारा Kerry जूटा है हम इस नदी में कूटकर अपनी जाम देदाने इस जल की एक एक बून में हमें अपनी एक एक सास रखती है और जब तक ये जल हमारा दिली पर है हमारी जान है दिली पर है हमारी जान है . मैं घरकिं तुरे सीनमे बिराद। अलग आलग अब जीना हे मुश्किल कर नाभ रियासा मेरे सीने में तेरा दिल भर गे, तेरे सीने में मेरा दिल अलग अलग अब जीना है मुश्क, मरना है आजान जान, मेरी जान, जान मेरी जान, मेरी जान चुप रहके खामोशी से मैंने तुझे बुकारा भी कभी कभी इन आँखो से मैंने किया इशारा भी बिली शारी, मेरी बैंदी साँझी में के सी नादा, चान मेरी जान चान, मेरी जान, मेरी जान sub indo by broth3rmax तेरे नाम से ही मुझे को दुनिया वाले जानेंगे तेरी सूरत देखते अपनी दोग मुझे पहचानेंगे मैं तेरी पहचान बनोगी तू मेरी पहचान जवान, तू मेरी जवान जवान, तू मेरी जवान, मेरी जवान इस दुनिया की नजरों से हमको दूर निकलना है लेकिन सुझ को याद रहे हाथ पकड़ कर चलना है इस दुनिया की नजरों से हमको दूर निकलना है लेकिन सुझ को याद रहे हाथ पकड़ कर चलना है यहां तलक तो ठीक थागे रस्ता है अंजान जान मेरी जान जान मेरी जान मेरे सीने में तेरा दिल धड़के तेरे सीने में मेरा दिल अलग अलग अब जीना है मुश्किल मरना है आपान आ अलगे वर्व сов आग मेरे जार सिए है लुप अदे Teams, 받े ख़िया आपान है आप दोलग अलंग्न gu. आगнуться तेने मेरे एुप आए्डाएं करते बिल आपके गारे। झाल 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 मेरे खंजर मेरे सिने में पत्यार आशिक हो गया आए नागंदर नए अब काजल की मजद एक हाथषा नहीं इन्तिकाम होका इन्तिकाम कालू ओ कालू, ठेरे को दूद मिकाने के वाथ ते बोला था छेड़नू, पालू दन्व दूदानं़ निकाने था आंदर धन्व इसके अंदर दन्व जी बापू, तू अंदर क्या कर रही है, वो क्या है ना बापू, मेरे सुई है ना सुई, वो गुम हो गई है, सुई गुम हो गई है, कमाल जुठी लर्की है, इसकी चीजे जब से एक आप भूता है बाब गुम होने लगी है, कभी इसकी सुई गुम हो जाती है, कभी इसकी आपन जी बिलकुल अपनी मापे गई है इसकी तो चीज़े गुम होती है बहुतो चार चार राते खुद ही गुम हो जाती थी सुई गुम हो गई है जंग लगी होई बिगडी मशीन हमारे अच्छे कारे में बादा लालता है ताले हराम जादे तेरे को छोड़ूगा नहीं अब एक कबाब में की टेप रिकॉरडर ये तेरा असली बाप है क्या हाँ मेरे को तो बिलकुल नहीं रच पाई इसको बाद में करेगा हम एक करन से भी ज्यादा बेरहम गातल चाहिए जिजाजी दिलावर सहरत पार का अतंक वादी है उसके राश्मकार में इतने कतल इतने डाके इतने रेप के केस दर्जा है कि उसे हादमी नहीं दिलिंग मशीन केहते हैं दिलावर मौत और दिलावर बता कर नहीं आते काम काईजल की मौत केमत जो तुम चाहो जी जाजी कराने वो भी बड़े का दिलावर और अा मिलावर शोखब acesso dal चिले शोगर आतना प्ष्वाजा, कमार फे टिल्णे तुमा प्छिस करज़ आतनी पार आतनी पारत प्छलवरे सागर से धर्टी, धर्टी से पर्बत, पर्बत से उचा गगर, उचा गगर से आर नहीं कोई, एक रब दूचा सजनू सागर से धर्टी, धर्टी से पर्बत, पर्बत से उचा गगर, उचा गगर से आर नहीं कोई, एक रब दूचा सजनू रब से सजन से जूत नहीं बोलना, और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना रब से सजन से जूत नहीं बोलना, और किसी से दिल का भेद नहीं खोलना आए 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 सावन की गार, साचन के साथ, विल पुल आचे नी साव साव बोलो, क्या है बढ़ेरी साव साव बोलो, क्या है बढ़ेरी को बोलो, क्या है बढ़ेरी साव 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 बोलो, क्या है बढ़ेरी विल आचे ना उसका लाम नहीं बोलना और किक्सी से दिल का भेब नहीं खलना चेचे ना चेचे, चिकाची किंग चिकाची किंग किस प्यारे की आगे सुनो कुछ से कहानी जो बन में आई किसकी जवानी जो बन में आई किसकी जवानी शर्वी लेगार हस्तानी चाल उसकी निशाने तू तो नहीं वो लगी दिवानी युभूर की देखो मेरी औरला और किसी से दिल का भेब नहीं खोलना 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 ये मौसम है गीतों का मन मीतों की प्रीतों का आज के दिन का मेला है कल पानी का रेला है जाने क्या ले जाएगा जाने क्या दे जाएगा चल ओ धोली धोल बजा कब क्या हो जो किसे पता क्या लाएगा कल रवल्ड भसो चल हुँआए गीं को सिर्ड़ा करदी है! भाई साफ भाई साफ रुकमनी क्या हुआ जल्द चलिया यह अनर्थ हो गया है अरे पर क्या हुआ कुछ बोलो तो सही काजल मेले में गे थी वहां गोलिया चल गई मेरी काजल ठीक तो है काजल के कहीं पता ने चल रहा है वो भी नापता है वो भी नापता है तुम होसरा रखो मैं आ रहा हूं काजल काजल थर रखो मैं एल्म कुछ फ्रगल क्या हुआ कार dog ree करन लाप पता है क्या कर रहे हो तुम लोग ये काम आतंक वादियों का लगता है रोशनलाद जी लेकिन हम यकिन के साथ कुछ कह नहीं सकते क्या मुँ दिखाऊंगे मैं अपने दोस्त में काजल को कुछ नहीं होगा दादू काजल तो मासूम है और मासूम की तो भगवान रक्षा करता है ये क्या क्या करें हमारी खादर ने हाथ चला ली हत्यारे के हाथ थे अच्चा हुआ चल गए इनके साथ मैंने अपने सारे पिछले कर्मों का दासंसकार कर दिया हत्यारे के हाथ ये तुम क्या कहरें करें कैदर के सब जूट है यही सच है यही मेरी असलियत है अगर आज ना कहपाया तो फिर कभी नहीं कहपाऊंगा मैं तुम्हारी हध्या करने आया था नहीं रखवाला कातल नहीं हो सकता वो एक फरेब था तुम्हारी करीब पहुचने का असली मकसद तुम्हे कतल करना था क्यों करन क्यों हमसे तुम्हारी क्या दुश्मनी थी ना मेरी तुमसे कोई दुश्मनी थी, ना तुम्हारी मुझसे, ऐसे लिए थे मैंने हमें यकीन होता, हमें बिलकुल यकीन होता आखर इसकी क्या जरूरत थी? जरूरत सिंदकी जब सब रास्ते बंद कर देती है तो किसी भी क्यों का जवाब नहीं रहता सिंदकी ने मेरे लिए भी सब रास्ते बंद कर दिया थे नहीं, क्या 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 है? आपकर! आप इसमी क्यों परते हैं? ये मारे मेरी देखे भाई, समयने की कोशिश की जिए अगर हम इने यह रखते हैं तो दूसों की जिन्दगी को खत्रा पदा हो सकता है ये जिन्दगी भी तो इसी की है मेरी दुनिया मेरी मा से ही शुरू होती और मेरी मा पर ही खत्म हो जाती मेरी परवरिश के लिए वो अकेली औरत सारी दुनिया से लड़ती रही मुझे तूप पिलाती रही और खुद सखमों का जहर बीती रही मेरी उम्र उसके चेरे पर चुरियां बनती गई वो मेरे लिए बड़ी-बड़ी किताबे लाती ताकि मैं पढ़ लिखकर बढ़ा आद मी बन सकू लेकिन उन किताबों को करीदने के लिए वो हर तकलीफ, हर मुसीबत पर दाश करती रही तुझाने कबसे बिमार थी, लेकिन उसना मुझे कभी पता नहीं चलने दिया कहीं कोई ईश्वर था, जिससे सब पता था जो ये सब देख रहा था, फिर भी चुपता थीरे थीरे जखम नासूर बन गए, और ईश्वर देखता था मा मुझे सब अधाश नहीं होता बेटा, मुझे बार क्यों नहीं दालता भगवाद ऐसा में बोल्मा, तू चलती ठीक हो जाएगी जिना मुझे भाई साब, भाई साब डॉक्टर साब कब आएगे, मेरे कॉने मालू सिस्टर, क्या है? सिस्टर, मेरी मा बहुत तकलीफ में इतना तकलीफ का खयाल है, तो सरकारी अस्पतल में क्यों लेकर आए? मेरे अगना कौते मुझे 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 मिल जाएगी और तुझे भी मेरी मा मा, मा, डाल मुझे मेरी मा मुझे बहुत मांग रही थी ना मैं उसे बहुत दे सकता था नहरा उनको जो मिमारी लग चुकी है उसका इलाज बहुत महेंग है अगर अपनी मा की जिंदगी चाहते हो तो वो इंजेक्शन ले आओ जिसे तुमारी मा के दर्द को चुटकारा मिल सके इंजेक्शन मेरी मा की जान बचा सकते थे लेकिन इंजेक्शनों के लिए चाहिए था पैसा बहुत सारा और बहुत चंद जो ना तो तुमारे बड़े बापा की नौकरी दे सकती थी और ना ही मेरे आतर्श इधर दर्द परदाश्ट से बाहर होता जा रहा था और जिस दिन दर्द परदाश्ट के उस हद से खुजर गया जिसे मा कहते हैं मेरा इश्वर मर गया और जब मेरा इश्वर मर गया तो मुझ पर इंसान बनने की सिम्मेदारी भी नहीं रही और मैंने अपने हाधर्श, अपनी इंसानियत, अपना इमान बेज कर तुम्हारे दुश्मनों से तुम्हारी जान का सौधा कर लिया मैं तुम्हारी मौत बन कर रहा है था लेकिल तुम मेरी सिंदगी बन गई मैंने कादिल को मार दिया काजल अब सिर्फ करन है, जिसकी सिंदगी का एक ही मकसद है, तुम्हारी सिंदगी की इफासद, मैं तुम्हारे दुश्मनों को एक एक करके खत्म कर दूँगा तुम्हें जिसे खत्म करना था, तुम कर चुके, अब तुम किसी को भी नहीं खत्म करोगे, किसी को नहीं हम दोनों बड़े पापा के पास जाएंगे हम उने सब कुछ बता देंगे बड़े पापा को अपने दुश्मनों से निपतना आता है करन ये दुश्मन कोई और नहीं पापके कुछ बड़े कुछ बड़演 no करत बड़े उना कुछ बड़े एक आस का दिया चलाक, किसी ने तुमें पत्थर से तेवी बनाया, यह दिया मेरे करन की हिसांस है माँ, यह दिया पूच करना, तो मेरे आस पूच्यागी का अबस थारभो पूच्याओ पूच्यागी फद्सिक shoddy रार, रज़, पूच्याओ पूच्याओ DOभ पह, पहुमा कने इओ कोसरी ए 도ाद SAYU इओ काचल इओ हो काचल करहो करहो उम्च recall करहो उम्चर इओ करहो उम्चि करहो उम्चर इओ करहो यह तुमने क्या किया यह तो तुम्हारे प्यार की महंदे अपने हाथ में रचा लिए अपने हाथ में रचा लिए अपने हाथ में अपने हाथ मेरी बच्ची को कुछ नहीं होगा करन का कुछ पता चला ना वेले के बाद उसका भी कुछ पता नहीं चला वह सकता है काजल को बचाने के लिए उसके पीछे गया हुँ वैसे पुलीस चानवीन कर रही है पेरो सेंग करन को रखा गहा था वहां आउटोस में रखा था जी एक मिनट मेरी बच्ची और कातिर के हाथ में काचल, काचल पुलिस रुप जाओ आप लोग हमें ढून रहे थे न श्रीस हमें मेरी बड़े पापा के पास पहुचा दीजे बजए ही! काचल! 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 काच Webb! गष्सक लonदिण कर उपव्self राजड है! भाज़ रारिय में वरिय में रारुडर खायों! पल समय प्सम आतने देंद पुरई आमें लूरी रारिय में छरुडर 12 praying message हुआ हुआ कर दो सकते हुआ तो ठावाया हुआए तब तकर देजा हुआए तबत्रो हुआए तेजए तेज़ए तेज़ ए खिर देज़िए हुआए तेज़ यज़ ए electrify ज हुआए प्लीबट यह इडर ठाते हम बुर नुरनपूा हो राते है आप तेरी लाश अवाले करूगा विशब बसे गोलाइग फटथम एओ फ अवाल ए वुँ WORK वदासथी पंथख़क। फटथम वड़क। कि कड़ बुढ कर दो कि असने हम दो दो कर दो को ऑड़ से अफ बूए कि बुड कर दो कि अब दो वा जा आ どुँKK जा या जाल ՜ा जाल जा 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 हुई जा जा ड़ा आप अप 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 अ अ अ सर हमने इसी जगह पर आखरी बार करण को देखा था हमारे आदमें उस पर गोलिया में चलाई मगर वो भाग निकला और मेरी बेटी काजल काजल तो उसके साथ नहीं थी सर सर क्या है हरीपूर एलाके के जंगल में एक लड़की की लाश मिली कहा है सर लाश उस तरफ है सर कहीए आपकी नहीं सर यहां से तरही के जंगल शुरू हो जाते हैं और बीच में यह सतलुच दरिया चारों तरफ खत्रा ही खत्रा है और उपर से जंगली जानवर मुझे तो फिकर उस जानवर की है जिसकी चकड में मेरी बच्ची है मैं अपनी बच्ची की तलाश में खुद जाओ हाई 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 और तलग गई है हमारी बच्ची को हमने जैसे सुना कि वो कमीना बाडी गार्ड हमारी बच्ची को अगवा करके ले गया है तो हम से निवाला गले से नहीं उत्रा जाने कौन सी अशुक गड़ी में वो बाडी गार्ड को रखा था भाई साब ने पगवान चाने वो हमारी फूल जैसे बच्ची के साथ क्या क्या कर रहा होगा ना स्वीता तू फिकर मत कर भेहना एक बार वो हराम ज्यादा मिल जाए तो बड़े जीजा जी उसको देखते ही गोली से उड़ा देंगे गाजल काजल काजल कर दो काजल कर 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 दो जाएं इस प्यार की आख मिचोली में चल तुछे बिठा के ले जाओं मैं दो नैनों की डोली में करीं हम ऐसे करेंगे थे दुनिया यार रे ऐसे करेंगे यार के दुनिया यार करे क्यार समंदर से कहरा सब लोग कहते हैं किसी दुश्मन को भी ना लगे ये रोग कहते हैं हमसे पहले कितने इस प्यार के मारे इस इश्द के दर्या में बस डूर गए सारे कर जाएं किसे हंता के दुनिया यार करे कर जाएं इसे हम बार के दुनिया यार करे यू जी मरेंगे यार के दुनिया यार करे करते हंने उयामस का यार कारा में पूपता है, यार करे में जी दूनिया रगे राएं अ. झाले करेंगे, तर इसका दुनिया मारे तार्निया तुल बार्मस किसे हम है राएं में आतमन mystery किसी पाएं किसे प्तरृर इक तुझे के दिल पे हम नाम लिख डालें, अपनी प्रेम कहानी का अंजाम लिख डालें इक तुझे के दिल पे हम नाम लिख डालें, अपनी प्रेम कहानी का अंजाम लिख डालें इस प्यार में सारी दुनिया को भूलके दो चार पर तेरी बाहों में खूलके कर ले बाते दो चार के दुनिया याद करे कर ले बाते दो चार के दुनिया याद करे यू जी ये मरेंगे यार के दुनिया याद करे हम ऐसे करेंगे प्यार के दुनिया यार करे यू जी ये मरेंगे यार के दुनिया यार करे यू जी ये मरेंगे यार के दुनिया यार करे यू जी ये मरेंगे यार करे आजल लिट अप्री पापा आव पेछा आऊ अपने बडे पापा की पास आई बड़ पापा नहीं पढ़ जा तू सामने से काजन इमा उम्रण बड़ी पापा सहां मैं मुझ्रम हो प्रेंग आज तक किसी मुझ्रम को नहीं बख्षा मैं मुझरिम हूँ कमिशर साहब, यह जानते हुए कि आपका कहर मुझे जीने नहीं देगा, मैंने यह जुर्म किया है, यह भी जानते हुए कि भागने के लिए मेरे पैरो के नीचे समीन नहीं है, मैंने यह जुर्म किया है, और मेरा जुर्म मेरी मुहबत है, नहीं, तेरे ज तुर्म की सजा सिर्फ मौत है। मौत के साथ सिर्फ सिंदगी खत्म होती है। तुह अबत नहीं। इसकी मौत आपकी भी शिकस्त होगी बड़े पापा। क्योंकि अब आपकी जान इसकी भी जान है। यह तु क्या कह रही है मेरी बच्ची। तु पागल तो नहीं हो गई है। तु भी दुष्मन की बाटों में आ गई। कमेश्णर साहब आज मैं आपको बताता हूं के दुष्मन कौन है। दुष्मन को तो आज मैं मिटा दूँगा। रुग जाओ काजल। काजल रुग जाओ। काजल को वो ले गया और बड़े जिजों जी को छोड़ दे गया आप ही तो उसे रखवाला बना कर लाए थे ना भाई सार्ट जिन्दगी में पहली बार सूर्य देव सिंग ने धोका खाया है एक बार वो मेरे हत्ते चड़ जाए मैं उसकी रग रग से उगलवा लूँगा कि किसके कहने पर वो मेरी बच्ची को मौरे की तरह इस्तमाल कर रहा है क्या होता जिजाजी अगर करन सूर्य देव सिंग के हत्ते लग जाता और बता देता कि काजल के कतल के पीछे हम लोगों की साजिश है दूरिया देव सिंग हम लोगों को नहीं छोड़ता, आप बरबाद हो जाते,आपका शत्या नाच हो जाता, आप के सारी हुमीदों में पानी पिर जयाता जिजाजी पनवारी जब और अधि खेलती है तो उसके हाथ में जितने पत्ते होते हैं न उतने ही उसकी आस्तीन में मैं तुम्हारे लिए एक कहफाल आई हूँ करन की मा जैजै वा दिदी वा तुमने तो कमाल कर दिया आप कह रही थी ना कि मेरे बेटे ने मुझे बुलाया है कहां है करन आपका बेटा जहां भी होगा यहीं आएगा जरूर आएगा जिन्दा या मुर्दा क्या क्या किया है मेरे बच्चे ने उससे कोई कोई खलती हो गई कैसा वो तो बच्चा है अगर उससे कोई खलती हो गई हो तो मैं उसके तरफ से माफी मांगती हूं साब उसे माफ करतेजिए लेकिन उससे कुछ मत करिएगा देखिये साब आप लोग तो बड़े लोग है बहुत बड़े लोग लेकिन वो वो तो अभागा है विचारा मेरी कोग की पत्तसी भी जिंदगी भर साय की तरह उसके साथ रहे नहीं साहब बख्ष दीजे मेरे बच्चे को कुछ उमत करिये आपको चाहिए तो मेरी जान लेनीजे लकिन मेरे बच्चे को बख्ष दीजे ना गिंदर का चलो यह दरिया हमें अमारी मंजिल तक पहुचा देगा फिर कोई खत्रा नहीं चलो हमारे हवाले करदे करन किसी कीमत पर नहीं हमारे खिलाफ तेरी ये बगावत तेरी मा की मौत की वजए बन सकती है वो हमारे कब्से में है कि देखा काजल तुम्हारे अपने ही तुम्हारी जान के दुश्मन है इतना बड़ा धोगा मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थे चलो करन हम बड़े बाबा को सब कुछ बता देंगे नहीं काजल मेरी मा उना थ्यारों के कब्से में है जब तक मैं अपनी मा को छुडाने का कोई रास्ता नहीं ढूंड लेता तब तक तुम्हें और मुझे अपनी सुबान को बंद रखना होगा और सीने पर पत्थर पापाजी तागेंदर, हाए हाए किसने किया इहाल मेरे लालका इतना सारा खुल मेरे फूर्जे से बच्चे पर इतने सारे सखम तागेंदर करन पापाजी और आपजादी मैं तारी जान ले लूगी और टान लूगी तुझे तेरे बेटे ने मेरे बेटे का ये हाल बना दिया हाँ एक एक सखम के पत्ले सो सखम लगाँगे तेरे बना पर ना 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 इसका बेटा आएगा तो उसकी आँखों के सामने इसके दुनों हाथ काट देंगे गुड्ले तोरकर इससे आप पाहिच बना देंगे गली के कुछले हुए कुट्टे जैसा हाल कर देंगे इसका इतना तरपाएंगे इतना तरपाएंगे कि इसका बेटा इसकी मौत के भीख मंगेगा तुम मेरे करन को नहीं जानते अगर उसने मेरे जिसम पर एक भी खरोच देख ली तो कयामत से पहले कयामत आजाएगी उसके खौफ से मौत भी तुम्हे पना देने से इंकार करतेगी प्रेश्टेम इसे बस मरने मत देनो बाकी जुवान खुलवाने के लिए जो चाहो कर सकते हो झाल झाल सासु काईरों के गहने होते है ling, इले उतार कर भैक दो हम तुम मिचालत में नहीं पिला तुम बॉल क्यों रहते को शोबाम नहीं है क्यों हो यह सा शैरी ये से शैदे रहु और जाधे रोके सेना पड़ेगा गाजल, सेना तो पड़ेगा मेरा पयान मेरी माँ की मौत का फर्मान बन सकता है मेरी माँ की जिंदगी से ही मेरी जिंदगी है और माँ की जिंदगी के लिए अगर मुझे अपनी जिंदगी भी देनी बढ़े न तो दे दूँगा अगर तुम्हें कुछ होगे नकर तुम्हारी कासम मैं पूरी जाना नहीं बड़ली यह सिर्फ मेरा ही नहीं बलके तुम्हारा भी अम्तिहान है मेरी दड़ब देखकर तुम टकमगा मत जाना हम दोनों की खामोशी में ही मां की जिंदगी है बस एक बार मैं इंसा लाखों के बाहर हो जाओ और अपनी मा को बचा लूँ फिर मैं सारी दुनिया से लड़ सकता हूँ सारी दुनिया से तुमने यहाने की जुरत कैसे की चला बड़े पापा करने बड़े पापा कजल गम जरूरी है मुहाबत के फसाने के लिए दिल है आने के लिए और जान जान के लिए और जन के लिए जन गई दिला आया शीशा पथर के तक राया जंग गई दिल आया, शीशा बसर से चक्राया, शीशा तूट गया, शीशा तूट गया जान गई दिल आया दो कि ढयऽ आपको Itsật है उमारी आपुमे आख हिदाकर करते है या इस गहता मैं अपरायी है या इस गहता मैं आप कोशी है म myśले बसकूर बसकूर तो दवाखिलों सिदने करते दर्द के मारे कम नहीं मिलते इतने किसी खो गम नहीं मिलते तर्द के मारे कम नहीं मिलते इतने किसी को अम नहीं मिलते तो दर्द मेरे दिल करताया तो रख दूठ गया तो रख दूठ गया प्यार किया दुख पाया फिशा पधर दे कतराया तूट गया पधर तूट गया जान गई दिल आया जान गई दिल आया जान गया भाय साब वो मर जाएगी भाय साब तो क्या मैं उसे जीते जी आग में छोग दूँ आग में तो जली रही है भाय साब वो पागल हो गई है रुपनी अंधी हो गई है वो उसे दिखाई नहीं दे रहा है कि उसके चंद दिनों का जिनोन उसकी सारी जिंदगी को तभा करके रखतेगा उसकी जिंदगी करन है यह आप भी नहीं देख पा रहे हैं तुम काजल की पैरवी करने आई हो या मुझे नसियत देने मैं पुलिस कमिशनर सुरी अदर सिंग में काजल के बड़े पापा और अपने भाई साब को ढूनने आई हूँ काजल की एक सिसकी से हविले की बुनिया दे हिल जाते थी उसकी हर एक फर्माइश आपके लिए हुक्म हुआ करती थी और आज उसके आसों का सैलाब आपके कलहे पर दस्धर दे रहा है और आप खमुश है आसो दलील नहीं होते रुकमनी अगर इसी तरह आउलाद के आसों से पगलकर हर माबाप अपने आउलाद की बेल अगामजित के सामने अपना सर चुकाने लगे तो हम सिर्फ एक आवारा नसल पैदा करने में काम्याब होंगे जिम्मेदार इंसान नहीं काजल आपका खून है भाई साब लेकिन आज मुझे लग रहा है कि आप नोसे समझा ही नहीं अपने खून के साथ मुझे क्या सुलूब करना है इसका सबक मुझे तुम से लेने की जरूरत नहीं आपको जरा भी एसास नहीं कि करन पर पढ़ने वाली हर चोट काजल के टुकड़े टुकड़े कर रही है और काजल टूक जाएगी तो आप भी साबुत नहीं बचेंगे पहाड़ों को टूपने का खौफ नहीं होता जी हाँ शायद इसलिए पहाड़ों को अउलाद नहीं होती तुम अपनी हैसिय से बाहर जा रही हो अपने मुगाम को पहचानो और अपनी जबान को लगाम दो इस घर में तुमारे लिए सिर्फ फर्ज है हक नहीं मैं तो भूली गए थी कि मैं इस घर की नौकरा नहीं हूँ ये भी भूल गए थी कि नौकरों का कोई रिष्टा नहीं होता अच्छा हुआ अपनी याद दिला दिया मैं 18 साल इस घर में नौकरी करते रही मगर कभी अपना मौबजा नहीं मांगा लेकिन आज मांगते हूं ठाकुर साहब आज मैं अपना हक मांगते हूं काजल का प्यार मेरे जोली में डाल देजिए तारीख बदल सकती है रुपने लेकिन काजल की किस्मत एक मुझरिम के हाथ हो कभी नहीं रिखी जाएगी कभी नहीं तो आप भी सुन लिजी ठाकुर साहब अगर काजल के किस्मत में एक मुझरिम है तो आप उसके किस्मत बदल नहीं सकते और मैं क्या हवलदार काजल जैसे तेरी बच्ची वैसे मेरी बच्ची, रोईत जैसे मेरा बच्चा वैसे तेरा बच्चा, इन आशों को तु काजल की बिदाई के लिए बचा के रख रोशनलाल, तुने मेरी लाज रख लिया लो और सुन लो, अरे दोस्ती में लाजवाज नहीं होती, अब तू जा और शादी की तयारी करू एक बार रोहिस से पूछ लेता, पूछ लो, रोहितर, तुझे कोई इतराज तु नहीं है, बला मुझे क्या इतराज हो सकता है, दादू, दोस्त अगर हम सफर बन जाएं, इस से बड़ी खुशी की बाद क्या हो सकती है, हम ये शादी नहीं करेंगे, मैं वचन देकर आया हूँ, आप अपनी मजबूरी को हमारी मर्जी नहीं बना सकते, बड़े पापा, गाजल, मैं तेरी आंकों में बगावत देख रहा हूँ, ये बगावत आपके उसूलों के महरबानी है, ये बगावत हमने आपकी खैद से क हमाई है, बड़े बड़े अलफास बोलने लगी है, लगता है मेरी बच्ची बड़ी हो गई है, जब बड़े बड़े न रहे, तो बच्चों को बड़ा बनना पड़ता है, बड़े पापा, चन्द ही दिनों में उस हराम खोर ने तुम पर कौन सा जादू कर दिया है, वो क्या इसी दिन के लिए मैंने अपनी एक एक रात आँखों में कारती थी, ताके एक दिन मेरा ही खून मेरी आँखों से टपकने लगे, क्या इसी दिन के लिए मैंने अपने बेटे और बहु की मौत के बाद भी जिन्दा रहने की इमत की, मुझे अच्छी तरह से याद है व जो कर दông history 有 भा जो करा हुआ़ कर दो कर दो आज़ भाल पापी гित जा सकाgam जान पुआ़कर, बमने पुआ़कर, भापी ज़ जो भाफ़सं हा ज़ फउदा जार जचआ़कर जआ सुनिये क्या हुआ सुरी हम मा को नहीं बजा पाए लेकिन यह आपकी पुती मैंने अपने आशुओं को तेरी मुस्कराटों से पोंच दिया मेरे अरुन और गीता की मौत के बाद मेरी एक दुनिया खत्म हो गई थी लेकिन तेरे नन्ने नन्ने हाथों के साहरे मैंने एक नई दुनिया नई जिन्तकी शुरू की और आज उनी हाथों ने मेरे मुह पर कालक पूत दी जिन दूद मुए होटों को मैंने बोलना सिखाया था उनी होटों ने मेरे खिलाब वगावत की आवाज उठाई अरुन और गीता के साथ मैं भी खत्म हो गया होता तो आज मुझे ये दिन नहीं देखना पड़ता बड़े बापा, बड़े बापा मैं आज ऐसास हुआ कि हमें एक मुस्कान देने के लिए अपने कितने ही आसों के समंदर पादी हम तो ये भूली गए थे कि आपकी जिन्दगी हमसे शुरू होती आपकी खुशी के लिए विवा की वेदी दोगी हम सूली पर भी चट जाएंगे बड़े पादी हम जिससे कहेंगे हम उससे शादी करने को तयार है हमारी एक वर्याद है बड़े पापा, इसे हमारी शर्त मत समझे कन्यादान की तरह इसी पे एक दान समझकर हमारे आचल में डाल दीजिए बोल, क्या चाहिए तुझे करन की रहाई यह ना मुम्किन है करन भी एक असूर है बड़े पापा चाहे आपको इसका यकीन हो या नहीं, हमें है करन की रहाई हमारी बिदाई है आपकी चौकट से हम फिर कभी कुछ नहीं मांगेंगे बड़े पापा कुछ नहीं यह रास्ता तुझे गुमनामी के उन अंधेरों तक ले जाएगा जहां से तु कभी भी लौट नहीं सकेगा वो अंधेरे ही तेरी आखरी पना होंगे जा अपने मनहुस साय के साथ सरहत पार कर जा मेरा साया काजल की परच्छाई है कमिश्णर साहब मैं अकेला नहीं जाओंगा काजल का ख्याल भी तेरे लिए जुर्म है तो खुश नसीब है कि तुझे जिन्दगी मिल गई दुआ करना कि फिर किसी रास्ते पर सूर्य देव सिंग से तेरी मुलाखात नहो मेरी मन्जिल काजल है कमिश्णर साहब मेरा हर रास्ता काजल तक पहुझता है करन को आप मौत के हमें कर सकते है लेकिन काजल से दूर नहीं काजल किसी और की जिन्दगी बनने जा रही है काजल ने खुद तुझे अपनी जिन्दगी से निकाल दिया है मुझे यकीन नहीं तो जा, खुद अपनी आँखों से देख ले जो कुछ कपिस्टर साब कह रहे है, खेतो कि वो जूट है बोलो गाजल, बोलो कि वो सब जूट है, बोलो गाजल, बोलो हमने तो अपनी जान रख दी थी, तुमारी हदेली पर और तुमने इसे मेंदी से बदल दिया अरे अगर धड़कने ही चीननी थी, तो इस पत्थर को दिल क्यों दिया धोगा दिया है तुमने मुझे मैं तुम्हे कभी बाफ नहीं करूगा, कभी ले अब नहीं तेरा, नहीं तेरा कोई दोस्तों तुमत होती है तुमत वक्त वक्त नमस्कार भेहन जी, नमस्कार बहुत-बहुत मुबारक हो आपको आपको भी मुबारक, राजिजानी और बनवारी नहीं आए देखिये न आजकल की बीवीएं कैसी है अभी भी फोन आया था कि बनवारी के साथ वो ब्यूटी सलोन गई है अरे बेटे, हो क्या गया तुझे? यहां तो लोग इंतदार कर रहे हैं तेरा, बिल्कुल दादो, एक बहुत ही अमजनसी केस आ गया है, जैसी खताब होता हो अरे बेटे, मगर शादी भी तो इमर्देंसी केस हैंगी अभे काम कीजे, पंडित को हर पांच-पांच मिनिट में सौ सर रोपे के लोड़ देते रही है मैं जल पहुशता हूँ अरे सिंग ते कम फूल क्यों लायो भई हमारी फूल जैसी बच्ची की शादी है और हमें सारे शहर के फूल चाहिए जो कमिश्टर साहब ने कहा था कि वे कमिश्टर साहब ठहरे ना वो, हम भी तो काजल के छोड़े दादा है जो और भूल ले आओ और सारे मंदब को सजादो चलो जी बहुत अच्छा है विशंबर को देख रही हो रुकमिनी भाई आखिर भाई होता है खुश दिखाई दे रहा है आप तो खुश है ना क्यों मैं तुम्हें खुश नहीं दिखाई दे रहा हूँ शायद आप यह सूच रहे हैं कि रुवित के साथ काजल की शादी करके आप कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं ना तुम खलत सोच रही हो रुकमिनी सूर्य देव अपने लिए गलती कर सकता है काजल के लिए नहीं क्योंकि काजल का भविश्य ही मेरा भविश्य है और फिर रोयते कैसा लड़का है जो काजल के बीते हुए गिनाउने पलों को माफ कर देगा वो काजल को बहुत खुश रखेगा अरे पानी लाओ जल देए रोषण को कुछ गुंदया अगवा करके ले गए आप तेकर मत किजी भाई साब मैंने फोलिस्टेशन फोन कर दिया है मैंने बनवारी और नागंदर को ढूनने के लिए भेज दिया है भैसाब, हम ढूरनेगे रोहित को, हम आप विकर मत कीजिए भैसाब, हम उसे बचाने के लिए पिर जान लगा देंगे, आपका यहां रेना बहुत जरूर है भैसाब, आप बैठीए अपने आपको समाल लिए भैसाब और फिर उस पिच्छू ने डंक मारी दिया आप बिल्कूल ठीक सोच रहे हैं भैसाब, रोहित को अगवा करने में करन का ही हाथ हो सकता है यह नहीं हो सकता यह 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 कीणा था यह कीणा था काजल की पसंद, यह कीणा था काजल की पसंद कि वाँ जीटा जी वाँ क्या प्लान बनाया है नगंदर के हाथ तो रोहित को अगवा करवा दिया और इल्दान लगिया करण पे जहदे इदर मैं रोहित की जिन्दगी को मौत में बदल दूगा और उधर तुम हर खुशी को मातम में बदल देना एकी छटके में सबका काम त जो है बनवारी जैजर आँ बहुत अच्छे मौके पर आए तेरी मा कहां है बनवारी अब इंदर करें कि मिल लेना मिल लेना लेकिन उससे पहले तुम्हें हमारा एक छोटा सा काम करना होगा नीचे कोठी में एक आदमी बंध है जिसे खत्म करने में तुम्हें खुशी होगी इस रिवॉल्वर के अंदर उस आदमी की मौत बंध है और तुम्हारी मा की जिन्दगी एक बार मैंने तुम्हारे साथ किसी की जान का सौधा किया था तुबारा नहीं करूँगा करोगे करोगे बड़े खुशी से करोगे एक तुम पर एक कतल उधार है दो अपनी मा की जिन्दगी बचाने के लिए जब तुम एक सौधा कर सकते हो तो जै जै तूसरा भी कर सकते हो नमबर तीन आज सारे महरे हमारे हाथ में है जै जै जीजा जी का सुन्दर नगर हासिल करने का सपना जो आज से अठारा साल पहले काजल के माबाप को जहर दे कर मारने से शुरू हुआ था आज पूरा हो जाएगा तुम्हारे सामने सिर्फ एक ही रास्ता है जो उस अंधेरी कोठ्षी तर जाता है जै जाएगा मुझे तुम्हारी चान लेने के लिए बेजा गया है क्यों किसने बेज आ है तुम्हें बहना मेरी किसी से क्या तुम्हारी हो सकती है उसी से जिसकी रचाई कई ये सारी साज़िश है विशंवर विशंवर? हाँ, कमिशनर साप की आस्तीन का साप जिसने मेरी मजबूरी का फाइदा उठा कर मुझसे काजल की हत्या करवानी चाही और अब मेरी माँ की जिंदगी के बदले मेरे हाथों तुम्हारी मौट चाता है क्या इत्वाक है? वहाँ काजल विवा की वेदी पर मेरा इंतजार कर रही होगी और यहाँ मैं मौत का इंतजार कर रहा हूँ काजल, आज काजल से मेरी शादी है यानि कि मेरी माँ की जिंदगी की कीमत गाजल का सुहाग है तो तुम मेरी जान ले लो करन तुम मेरी फिकर मत परो करन काजल को सुहाग तो कोई और भी मिल जाएगा लेकिन तुम्हें मा कोई और नहीं मिलेगी खतम करतो मुझे, बार डालो मुझे जैजै मैंने तुम्हारा काम कर दिया, अब मेरी मा को रिया कर दो मैंने जूट बोला था, अब तु भी मरेगा और साथ में तेरी मा भी ना करने ना इसमें एक ही गोली थी, जो चल चुकी भून दो साले को भून भून भू Rivers भून मैंकर दोस्काथ मैं माते भून मैं गून कर दो को सामने ते कर कैसा लेगा हाँ यू बास्टर्ड पुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् करोड़ पार निकल हरामजादे तूने बहुत सी लाशे जलती हुदे कियोंगी लेगी लाश अपनी मा को जिन्दा जलते हुए देश माँ ज अ वर्याँ कली हुए माँ! दोल भूफ प्र फ्र फ्र वारिमर्दी 확ना जलते हैं जाख माँ एडरे माँ जर ओको साह झोए झोएा六 जर दोएㅠㅠ जर नर ब सार मूए आपार इंए आगा आपार आपारो जर नर आपारो आपारो हो गाड़ी रोको करन भाया तुमारी जान को खत्रा है पुलिस तुम्हें चारो तरफ धून रही है तुम पर रोई भाया को अगवा करने का इल्जाम है कम मिश्ण सामने तुमें देखते गोली मानने का कुप जारी किया है तो मैं शहर सुरके चले जाओ ये कलंक लेकर मैं ये शहर छोड़ कर कैसे जा सकता हूं डमरू मैं इस कलंक को मिटा करी रहा हूंगा जब तक मैं लाट करना हूं पेरी मां का खयाल रखना चलो रोईत करन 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 कबरा मतमा तेरे करन को कुछ नहीं होगा करन, कि उनलनलु करके का जारी मत तक मायं क्पा करन को देशता है कि इफैस जारी करता है करन को देशता है ये गोलीमार दो शूट है ये बास्दर ऐखं़, वह मत वहलूशए पास्टर्ड पास्टर्ड अपनी बेटी की शादी के मंटप में खूल भाना चाहता है ठारी अंकल मैं यहाँ हूँ, बिल्कुल सेफ हूँ मुझा गुन्नों से करन ने बचाया अंकल अगर आज मैं आपके सामने जिन्दा खड़ा हूँ, तो करन की वज़े से संभालिए अपने दामाद को बाबुजी और पूरे कर लीजी अपने बड़े बड़े अर्मान तेरा ये नाटक मैं अच्छी तरह से समझता हूँ, हरामजादे मैंने आपको बाबुजी के नाम से बुलाया है हरामजादा तो नहीं कहा कबाले अंकल, एक तो करन ने मेरी जान बचाई और आप इसे गाली दे रहे हैं तुम नहीं जानते रोहित इसी तरह का नाटक इस कमीने ने मेरी काजल की जान बचागर भी किया था उस दिन तुम्हारी तरह मेरा विश्वास भी जीत लिया था इसने ये गुंडा पैदाईशी मुझरिम है कोई भी इनसान पैदाईशी मुझरिम नहीं होता सहाब या तो बनाया जाता है या पर बन जाता है लेकिन तुम जरूर पैदाईशी मुझरिम हो मुझे यकीन है कि जो खून तुमारी रगों में बैरा आए वो दुस्ती दर्जे का गंडा खुन है कवेष तर्छूरिय देट से गुढ़कर्म मुझसे पर बाप मेरि मा का नाव मतलो मेरे खून को लल का में कोशिश मत करो वरना तुम करो वरना था सरवी नाश होगा तुम करो रोस्त गंदे कीले को छूतेही कैसे लपकता है वो डंक बारने को इसे कहते हैं मुझरिम पेदाईशी मुझरिम नहीं हूं मैं अब देखिए मुझरिम क्या करता है ये शाथी होगी और रोहत और तब पागल की ही ही होगी और यहां इस मन्दप में मेरे सामने होगी पंडर जी हवन पर बैढिठिये और रोहत और काजल कि शादी करवाईए अभी इसी वक्त तुम पागल हो गयो करहर और अब मैं पागल हो गया हूँ और ये पागल तुम्हे हुकम देता है, कि अभी इसी वक्त तुम मंदा पे बैठ जाओ क्यों आपनी दिनने की से खेल रहे हो करना, चले जाए उसे चला जाओंगा काजल, लेकिन अब तक तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन जिन्दा है जो कब और कहां से बार करेगा, कहां नहीं जा सकता और अब तो मैंने अत्यार भी उठा लिया है, तो जब तक मैं तुम्हारा आखरी दुश्मन तक ना मिटा दूँ और तुम्हारी रोहत से शादी ना करा दूँ, तब तक नहीं जाओंगा चाहे मौत का पैगाम भी आए, कब भी नहीं जाओंगा रोहत, काजल, मंदप पे पैठो आ बाटन का फिचसृ श्री भुप्र निषुटना की कis ना पैगाम, बृुप्रेत्पर पोषिको, तुम्हारत्न सो स्कूम्हारत्य केम कह latest message लाविस कुना सिघ्णा, ज्यॉकर पे पनाटना, जिनाये कहं गुरूत़ मुंप जय कर दो है... जय कर दो कर दो... मुंप जय कर दो... जुक जए ए्स, जब हाद का मुंप ए्साद के बिति एपका है... तेदी, अंगंदर, फिलिस, जय, जय, जय. इसमर, ये क्या कर रहा है, पागल हो गया क्या, आहा, मैं पागल हो गया हूँ पागल, सब को मार दूंगा, मेरा बेटा खतम हो गया, मेरा खानुदान खतम हो गया, हाँ, cherry, ह्राम्जादे, तु भी नहीं बचेगा, तुझे तो मेरे काजल को खतम गने के लिए भगल भीजा था, लेकि तुने मेरे खान्दान को बर्बाद कर दिया, तोल, बोल के तू नहीं काजल के माबाप को जहर दे कर मारा था हाँ, काजल के माबाप को मैंने मारा था मैंने जहर दे कर मारा था क्यों? क्योंकि मुझे सुन्दर लगर प्यारा था सुन्दर लगर चाहिए था ना अपसंद नगरा, ना मेरी उलाद रही, इसलिए तुम सब को खत्म गर दो रहा, मैंने तुझे मारूगा, फिर काजल को मारूगा तुम तु है वास्तीन का साफ, एक मुझे मुझे भाई साफ करता रहा, और दूसे मुझे मुझे दस दा रहा दुम, काज़ रहा, आया कविश्टर जहब इस मुझरिम में कौन से दर्जे का खून है आपने मेरे खून को गाली दी थी ना ये तो आपके ही खानलान का खून है जो अपने ही भाई बेटियों का कतल करता फिरता है मुझे तो मेरी गरीबी मेरी मजबूरी ने मुझरिम बनाय था ये क्यों मुझरिम बना खेर मैं तो आज खून कर दिया सही मुझरिम बन गया मैं अब आपके कानून को जो करना है कर ले कर ले ते ने बच्चे मैं जानते थी कि तुझ जरूर को अनर्द करने जा रहा है क्या किया हावा अनर्द तो हो गया तेरा बेटा अज हो नहीं बन गया खत्म हो गया वो ने आज सब तक है अज दुखोदी रखना मैं तेरे ले कुछ ना कर सकावा तुझे माल कर दे समझ ले ना आज से तेरा बेटा मल रहा है करन तुम होनी नहीं बने हो करन आज तुमने एक मुझरिम का खात्मा किया है फरक सिर्फ इतना है कि कानून हम पुलिस वालों को इसकी इजासत देता है तुम्हें नहीं आज तुम काजल के सही रखवाले बने हो काजल आज से तुम्हारी है करन और तुम्हारी ही रहेगी मैं तुम्हारे लिए खानून चे लड़ूगा मैं तुम्हारे लड़ूगा तुम्हारे लड़ूगा तुम्हारे लड़ूगा तुम्हारे लड़ूगा झाज से तुम्हारे लड़ूगा हुआ कर दो और दो भूआ है कर्कान ड्राइब चौड़ टूब रिजया कर्या कर दो नहां सेवार दोगा।